अब मैं गाड़ी को फर्स्ट गियर में लगा के उतर भी गया। देखिए वो टायर वहीं के वहीं बर्न आउट हो रही है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। फ्रेंड्स स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ ऐसे बात बताने वाला हूँ अपने इको स्पोर्ट के बारे में। जैसे कि इको स्पोर्ट के बारे में दो तीन बात तो आप जितने भी रिव्यूज़ देख लीजिए, जितने वीडियो देख लीजिए, आपको सुनने को मिलेगा। इसका स्टीप सस्पेंशन है, रियर स्पेस कम है सीट में, और भी कुछ कुछ जैसे कि बोलेंगे कि ऑफ रोडिंग अच्छे से नहीं कर पाती, हिल्स वगैरह में चढ़ने में प्रॉब्लम होता है। अब उसका वजह मैं आप लोगों को आज का जो तीसरा टॉपिक है, जैसे कि हिल्स वगैरह में चढ़ने में प्रॉब्लम होता है, उसका कई लोगों का बहुत सारा आपको सुनने को मिलेगा। कोई बोलेंगे कि इको स्पोर्ट का टायर में प्रॉब्लम है, कोई बोलेंगे कि इको स्पोर्ट का पावर में प्रॉब्लम है, कोई बोलेंगे कि पीछे स्पेयर व्हील जो लगा है उसके वजह से सेंटर ऑफ ग्रेविटी पीछे चला जाता है, इसलिए हिल्स वगैरह में गाड़ी चढ़ नहीं पाती है, ऑफ रोडिंग में प्रॉब्लम होता है। देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये गाड़ी को लगभग लगभग मैं अट्ठाईस हज़ार ड्राइव कर चुका हूँ, तो वो इतना तो मेरे को आइडिया हो चुका है इस गाड़ी के बारे में कि ऑफ रोडिंग करने के टाइम क्या प्रॉब्लम होता है, क्या सीन होता है, क्या कैसा करना है। और मैं बताना चाहूँगा इस गाड़ी से मैं काफ़ी अच्छा खासा ऑफ रोडिंग कर चुका हूँ और मेरे को कहीं पर भी निराशा नहीं हुआ। कई बार ऐसा लगा कि गाड़ी फंस जाएगी, लेकिन वहाँ पर मेरे को कोई निराशा नहीं हुआ, गाड़ी ईज़िली निकल गई। आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, अगर आप हिल्स में गाड़ी को चढ़ा रहे हैं तो अगर आप नॉर्मल चढ़ाएंगे तो ये क्या, अगर आप गलत तरीके से ऑफ रोडिंग करेंगे तो ये तो इको स्पोर्ट हो गई, टू व्हील ड्राइव है, आप ट्रैक्टर भी लेके जाएंगे वो भी फंस जाएगी। देखिए हर चीज़ का एक नियम होता है, नियम के ख़िलाफ़ आप जाएंगे तो उनको आज कुछ टिप्स बताने वाला हूँ इस वीडियो में। जैसे कि आप लोगों को इको स्पोर्ट ले चुके हैं उनके लिए खास कर है, और जो लेने वाले हैं उनको भी एक आइडिया हो जाएगा कि इको स्पोर्ट के साथ ऐसा कुछ करना पड़ेगा तब जाके ये ऑफ रोडिंग अच्छे से कर पाएगी। सबसे पहले आप ध्यान से देखिएगा, मैं कुछ आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। मेरा वेट 65 67 किलो के आसपास है, आ, मेरा कर्व वेट बोलना चाहिए, और मैं गाड़ी को प्रेस कर रहा हूँ। मैं बिल्कुल पूरा वेट दे दे रहा हूँ, लेकिन गाड़ी आप देख रहे होंगे बिल्कुल नहीं के बराबर गाड़ी नीचे जा रही। इसका मतलब क्या है, साफ-साफ मतलब ये है कि गाड़ी का सस्पेंशन थोड़ा सा स्टीप है, स्टीफर साइड में है, और वो कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट सही बात है। गाड़ी का हैंडलिंग कहना चाहिए और जो राइड क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। अगर आपको हैंडलिंग अच्छा चाहिए, आई को आपको हाई स्पीड कॉन्फिडेंस अच्छा चाहिए, आपको हाई स्पीड में स्टेबिलिटी अच्छा चाहिए, तो आपको कहीं ना कहीं सस्पेंशन स्टिप करना पड़ेगा। अगर आपकी गाड़ी का सस्पेंशन स्टिप नहीं रहेगा और आप एकदम से शार्प टर्न लेंगे तो पूरा वेट आपका जो गाड़ी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो एक साइड हो जाएगा, जिसके वजह से आपको कॉन्फिडेंस कम होगा और कहीं ना कहीं बॉडी रोल का प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। तो देखिए मेरा ये सब बताने का मतलब ये है, मैं आपको सीधा-सीधा मुद्दे में आता हूँ, ज़्यादा घुमाऊँगा नहीं, वीडियो को ज़्यादा लेंदी नहीं करूँगा। सीधा-सीधा मेरा मतलब ये है कि गाड़ी का स्टीफ सस्पेंशन है। स्टीफ सस्पेंशन होने के वजह से क्या होता है, इसमें गाड़ी चढ़ा रहे हैं, अब देखिए हिल्स में चढ़ा रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि आपको एकदम चा, चारकोल वाला रोड मिलेगा आपको हिल्स में ऑफ रोडिंग करने गए हैं मतलब कि आपको ऊपर ऊबड़ खाबड़ ऐसा कुछ देखने को मिल सकता है। तो देखिए मैं आपको सीधा सीधा बता रहा हूँ अगर आपकी गाड़ी हाइट में चढ़ रही है और इस गाड़ी का क्या एक साइंस का एक नियम है अगर आप गाड़ी को यू टर्न ले रहे हैं तो मान लीजिए मैं राइट साइड से यू टर्न ले रहा हूँ तो ये टायर को मेरा कम कम दूरी डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, लेकिन वो अगर उस साइड का टायर की बात करें तो उसको लंबा सर्कल एक एक राउंड लेना पड़ेगा। तो इंजीनियरिंग जो हुआ रहता है गाड़ी वगैरह में, वो ऐसा होता है कि गाड़ी अगर आपका यू टर्न लेना है, क्योंकि वो टायर को अगर दो बार घूमना पड़ रहा है तो ये टायर को एक बार घूमना पड़ेगा, क्योंकि यू टर्न लेना है वहाँ पर। अब यू टर्न में देखिए अगर आपके दोनों एक्सल कहना चाहिए, ड्राई सॉफ्ट बोलते हैं, वैसे टेक्निकल लैंग्वेज में बोले तो ड्राई साफ्ट बोलते हैं। आ, समझ लीजिए इसका फ्रंट व्हील ड्राइव रहता है तो दोनों टायर में एक गियर बॉक्स है, एक रॉड टाइप से गियर रहता है, वो दोनों गाड़ी को टायर को पावर देता है। अब आपका राइट साइड में भी पावर मिल रहा है, लेफ़्ट साइड में भी मिल रहा है, तो होगा क्या, जब आप यू टर्न लेंगे तो वो यू टर्न होगा ही नहीं, टायर दोनों में बराबर पावर आ रहा है तो कहीं ना कहीं बैलेंस ख़राब हो जाएगा उसका। तो इसलिए जब इंजीनियरिंग कंपनी इसका डिज़ाइन करते हैं सब गाड़ी का, तो जब आप जिस साइड टर्न करेंगे, मान लीजिए लेफ़्ट साइड टर्न कर रहे हैं गाड़ी को, मतलब कि लेफ़्ट साइड, तो उस टायर में जो आ, कहना चाहिए पावर चला जाएगा और इस साइड गाड़ी का ग्रेविटी जो वेट है वो इस साइड आ जाएगा। तो होता क्या है, ये टायर फ्री हो जाएगा वहाँ पर और वो टायर पूरा पावर लेके जाएगा। और ठीक वही आ, वही सिस्टम ये हो जाता है जब आप हिल्स में गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं, वो टायर में अगर वेट कम आया आ, तो पूरा पावर उसी टायर में ट्रांसफ़र हो जाएगा और वहाँ पर गाड़ी स्पिन करने लगेगी गाड़ी की टायर। तो मैं आपको सीधा सीधा बताना चाहूँगा, जब भी आप ऑफ रोडिंग करते हैं, हिल्स में गाड़ी को खासकर चढ़ाते हैं या जिस टायर गड्ढे में जा रही है, कोशिश करिए कि वो गड्ढे में ना जाए। एक बराबर अगर आप हिल्स में चढ़ा रहे हैं तो दोनों टायर बराबर ट्रैक्शन मिले, ऐसा कुछ उसमें देखिएगा। अगर आपका कोई भी एक टायर गड्ढे में चले जाएगा तो दूसरे टायर में समझ लीजिए जो टायर गड्ढे में जाएगा उसी सारा पावर ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब मैं आप लोगों को एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा। अब देखिए वहाँ पर ऐसा सीन क्रिएट करने का मैं कोशिश करूँगा, लेकिन वो ऐसा सीन क्रिएट कर पाऊँगा कि नहीं, वो प्रॉब्लम होगा, इसलिए मैं एकदम सिंपल सा जुगाड़ कर रहा हूँ। गाड़ी को मैं जैक में चढ़ाऊँगा पूरा, समझ लीजिए ये टायर मैं आपका हवा में कर दूँगा और वो टायर रोड में ही रहेगा। गाड़ी जहाँ पर मैं वीडियो बना रहा हूँ एकदम प्लेन जगह में खड़ी है और मैं आप लोगों को गारंटी के साथ बताना चाहूँगा ये टायर पूरा स्पिन करने लगेगा, गाड़ी एक इंच भी आगे नहीं बढ़ेगा। मैं आप लोगों को पूरा लाइव दिखाऊंगा। तो चलिए मैं इसको जैक में चढ़ाता हूँ, जिससे आपको एक आइडिया हो जाएगा और गाड़ी एक इंच भी आगे नहीं बढ़ेगा। ये टायर हवा में रहेगा तो पावर इसमें जाना चाहिए, ये गाड़ी को आगे करेगा, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। तो चलिए मैं फटाफट जैक से गाड़ी को लिफ्ट कर देता हूँ।
टाइम बचेगा इसलिए मैं आ, जैक को बाहर में ही रख लिया था। अब मैं फटाफट गाड़ी को लिफ्ट करता हूँ। देखिए, आप लिफ्ट करना चाहें तो कहीं पर भी लगा सकते हैं अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग। देखिए यहाँ पर टायर समझ लीजिए हवा में आ गया है, यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगा। देखिए अभी गियर में है इसलिए थोड़ा सा वो जाम है। ये टायर पूरा हवा में आ चुका है और वो टायर को मैं दिखाना चाहूँगा। देखिए पूरा ज़मीन में है और जहाँ पर मैं वीडियो बना रहा हूँ देखिए पूरा प्लेन जगह है। तो देखिए ये टायर तो ज़मीन में है, समझ लीजिए ग्राउंड में है, पूरा पावर इसमें जाना चाहिए और गाड़ी आगे आ जाना चाहिए। लेकिन मैं आप लोगों को चलिए आप दिखाता हूँ, गाड़ी एक इंच भी आगे नहीं आएगा। यहाँ पर आप देखिएगा ये टायर पूरा बर्न आउट होने लगेगा, ये वाला टायर, और गाड़ी वहीं की वहीं गाड़ी का स्पीड विन होने लगेगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक डेमोस्ट्रेट करके दिखाई देता हूँ। अब जैसे कि मैं यहाँ पर पावर लगाऊंगा, फर्स्ट गियर यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। अब देखिएगा गाड़ी एक इंच भी आगे नहीं जाएगा यहाँ पर। देखिए हैंड ब्रेक भी मैं नीचे कर दिया, गाड़ी का टायर यहाँ पर स्पिन हो रहा है, गाड़ी वहीं के वहीं बर्न आउट हो रही है। देखिए मैं आप लोगों को जैसा कि बता रहा था, अब मैं गाड़ी में फर्स्ट गियर में लगा के उतर भी गया हूँ। देखिए वो टायर वहीं के वहीं बर्न आउट हो रही है, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये टायर वहीं के वहीं बर्न आउट हो रही है, ये टायर कोई भी बर्न आउट नहीं हो रहा है। और मैं आप लोगों को इंटीरियर में दिखाना चाहूँगा, फर्स्ट गियर लगा के मैं एक्सीलेट कर दिया, कोई भी नहीं है, ऐसा भी नहीं है कि हैंड ब्रेक लगा हुआ है। हैंड ब्रेक यहाँ पर डाउन है, फर्स्ट गियर लगा हुआ है। आप लोगों को मैं अंदर ले जाके ही दिखा देता हूँ। फर्स्ट गियर लगा हुआ है, हैंड ब्रेक डाउन है, ये आरपीएम देख सकते हैं, और ये स्पीड टायर इसका, इसका स्पिन हो रहा है, ये देख सकते हैं। चलिए मैं गाड़ी को बंद कर देता हूँ।
देखिए, मैं आप लोगों को साफ साफ बताना चाहूँगा, अब ये सब बताने का मेरा मतलब ये है कि इको स्पोर्ट का सस्पेंशन स्टिफ है, ये सब मैं भी मानता हूँ, आपको भी अगर ड्राइव करेंगे तो ये चीज़ एक्सपीरियंस होता क्या है, अगर ये टायर गड्ढे में चले जाता है मान लेते हैं, या फिर ट्रैक्शन इसमें कम होता है, या वो टायर चला जाता है, टू व्हील ड्राइव है, तो जो टायर गड्ढे में जाएगा पूरा पावर उसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसे कि मैं आप लोगों को लाइव डेमो भी करके दिखा दिया हूँ। तो आप जब भी ऑफ रोडिंग करेंगे गाड़ी में तो कोशिश करिएगा कि एक ऑफ रोडिंग कर रहे हैं तो कम से कम फ्रंट टायर में ट्रैक्शन दोनों टायर में बने रहे इस टाइप का। अगर कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट आता है कि एक टायर नीचे चला जा रहा है तो कोशिश करिएगा कि दोनों टायर ऐसा कुछ करें कि दोनों टायर में पावर मिलता रहे, उस हिसाब से आप ऑफ रोडिंग करने का कोशिश करिएगा। बैक टायर अगर गड्ढे में चले जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, खास प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन फ्रंट टायर आप कोशिश करिएगा कि दोनों में पावर बराबर मिलते रहे। अगर आप हिल्स में गाड़ी को चढ़ा रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पावर से लेके कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। दिक्कत वहीं पर आ जाता है कि गाड़ी का सस्पेंशन स्टिफ है तो ट्रैवल कम है उसका, तो ट्रैवल कम होने के वजह से जब क्या होता है कि टायर जैसे कि इसका आ, टायर में मान लीजिए गड्ढे में गया तो ट्रैवल कम होने के वजह से इस टायर का आ, वेट कम समझ लीजिए, ट्रैक्शन ख़त्म हो जाता है, पीछे टायर में ज़्यादा वेट आ जाता है, तो इसलिए ये टायर है वहाँ पर स्पिन होने लगता है। और लोग बोलते हैं कि ये टायर में प्रॉब्लम है या फिर इको स्पोर्ट में प्रॉब्लम है या सेंटर ऑफ ग्रेविटी पीछे चला जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्पेयर व्हील आपका पीछे टायर में है, इसका दूसरे गाड़ी में तो बूट में रहता है, तो कितना वेट में फ़र्क आ जाएगा। ये सब खाली बोलने की बात है। आप लाइव जो एग्जाम्पल रहता है उसमें मानिए ना कि जो बोल रहे हैं चार दिन हुआ नहीं है और ज्ञान बांटने लगते हैं, वो फिर गलत बात हो जाता है। तो ये सबको आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस करना है, उसके बाद ही फॉलो करना है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ में चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं यही बताना चाह रहा था इस वीडियो में कि इको स्पोर्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सस्पेंशन स्टिफ होने की वजह से पूरा खेल यहाँ पर हो जाता है। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।